तो आज की वीडियो में आपको उताओंगी बहुत ही संदर ब्लाउज की बैकनेग डिजैन के बारे में बता रही है और यह डिजाइन में सबस्क्राइब के रुकेश्ट अपर में रही है और इसकी ओपनिंग बैक साइड में तो देखिए सबसे पहले यह लैस दिया है और य देखिए 34 साइज दाएंग यह तैयार में वारा 8.5 इंच आएगा और 2 इंच एश्टा मार जाने तो देखिए जब उसमें यहां पर तैयार करेंगे तो इतना साइज दाएगा सुल्डर 6 इंच मुड़े 6 इंच और अभी नेक दियान के बारें बताते हैं तो दीखिए यह नेक मारा ब्रॉड हुआ क्योंकि यह पाउर्ट नेक है तो सुल्डर से 3.5 इंच लेले और लंबा ही आप अपने साइज के में शाह ले सकते हैं जैसे में यह 11 इंच लेया और इस तरह से एक नॉक सुना दिया है और अभी हम डियान देते हैं तो दीखिए उसके लिए सुल्डर से यहां पर 3.5 इंच नीचे एक मार्किंग कर देते हैं और मार्किंग ज्यादा नहीं वन इंच के असपास हमको अंदर की साइट लेगा है और हमें नेक्टो करते हैं तो दीखिए जो सुल्डर से यह इस तरह से आएगा यह जो नहीं पर वन इंच ले आए और यहां से इमारा इस तरह से यह थोड़ा सा और ब्रॉड हो जाएगा तो दीखिए कुछ इस तरह से आएगा यह और से डाट पेस को कट आए तो दीखिए यह डाट मैंने कट कर लिया है अब यह आपको सलाई का तरीका उताती है मैं इसमें नेक पट्टी उजनिंग कर रही है तो दीखिए यह ब्लाउज मैंने सीधा रख लिया है और यह जो हमारा अस्तर का ड्राफ है इस तरह से सैट कर देंगे नगेсем पार असको इस honor गाले तो हमने यह यह आपर से 3.5 ह curry उचा था यह ब्लाउज की निचे डर जसे पर यहाँ पर र्ख लेंगे और सटर तीनो कि साथ एकग़े इसमें स्लाई दाघए इसके बाद नेक को काट कर देंगे, ऊको पलड़ के फिनिशिं करेंगे, फिर इसको प्लेस लगाते निचे ब्लाविश फकरण काहएर, और निचे भलॉरी रक्यून चेह मैं दुरू रखे थे उपरसे लाएम. यहां से लेके मैंने पूरा यहां तक इस्टिच कर दिया है और अभी हम लेकों कट कर देते हैं और देखे यह मैंने लेक्ट लिये है यह राइड साइड का पाट है तो यहां से लेके हमारी कमर है यहां से लेके पूरे ने को अटेज करेंगे जो लेफ्ट साइड में उसको खाली यहां तक ही रखेंगे मैंने लेक्ट लाइड करेंगे यहां से यहां तक मैंने डावल तच्छाल दिया है और निचे जैसे फिनिशन्ग देते हैं ब्याट में दूर्पाई कर दूंगे और इसी ज़र मैंने दूसरा सैट का पीस्तेया तर लिया तो आप देख सबते हैं तो आप इसासम तरीके से संदर सी ब्लाउज की बैट डेयन बनाजीए दोस्तों आज की वीटियो में आपको ताहूँगा प्लाउज की बहुत ही सुन्जर नेक डेयन कैसे बनाजीए और यह कॉटन का ब्लाउज जैसे के गर्मी सीजन चल रहा है तो यह कॉटन है और इसको मै विदाउट लाइनिंग की स्टिच कर रही हूं तो इसमें जो डालूगी वह एक ही कलर का इसमें डाल रही हूं इसमें में कोई लेस वगर यूज नहीं कर रही है तो अभी आपको बताते हूं कैसे बनाना है तो देखिए सोल्डर से ले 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 तीन इंच इमने साइज के इ अभी हम इस पीस को कट कर देंगे जुन्य के तो देखिए मैंने कट कर दिया अगर आपका ब्लाउज लाइनिंग वाला है तो सेम आप लाइनिंग कट कर ले और इसी तरह से उसको भी कट करके और फिर लाइनिंग के साथ इसको अटेच कर दें ठीसों को और इसके बात जो में इसमें डिजाइन डालने वाली हूं जो य कि इसके फिनिसिंग दे दे दिढे तो यह दो इंच का पट्टी तैयार होगा तो मैंने इसका लंबा ही देखी यह डवल फूल्ड है डवल फोल्ड में 22 के असपास है तो यह जो हमारा एक पीस रहेगा वह 11-11 इंच के इसमें से चार पीस मनाएंगे और इसकी जो चोड़ा ही रहेगी वह 2 इंच की तो भी कैसे सबस्क्राइब का शेच ना चीज जो बनाना है वह अपको तो देखी जैसे पाथी कट की दिए मैने बताया था इसको इससे कट रहें कि इसको थाफ्य कर देखी ना है तो देखी में नीडिल में फोर फोलड़ीं नीवली और इसकी इनते से इसतरसे मितालीम इंप की अट स् अब इसको क्या है प्रेस कर लगने हम प्रेस करने से क्या है यह सेंट हो जाएगा प्रेस इस तरीके से करने जो यह सिलाई है यह पीछे सेंटर में आगा है तो बाहर के तरफ इस तरह से दिखें और इसके बाद अभी हमें नेक तयार किया था बताया था बट्टी मैंने वह त तो दिए कि प्रेस करने के बाद यह सेंटर में से लाए ले लिए और बाहर की तरफ आप देखेंगे इस तरह से फिनिसिंग आईगी और इसके अभी मैंने जैसे कि बताया है चार पीस कट कर लूँ इसमें से करें तो दीखें यह पीस में नीचे नार्मल जैसे फट्टी लिए के जैसे आपने ब्लाउद में आपको बताते हैं पत्ति कैसे अट्रश करने है तो देखे यह पट्टी में चार पीस कट कर लिए अब आपको कैसे सेट करना वह पताते हूं तो सोल्डर से हम इसमें 2.5 पाइंच पर निसा लगा देते हैं जो कि हमारा यह हाफ इंच सोल्डर एक पत्टी को इस तरह से रखेंगे पट्टी को इसको एसे से आट करना चाहें जब दूसरी सैड में भी यह उ्याओ कि इसको क्रोस में हमको ही स्टेच करण में है प्त इस तरह से देख लें कि दोनों साइडें हमारी क्रॉस पत्ती बरावर से बेठे चाते प्त्तियों को यह तरह में शपया है जो आप दएक एखा आ आप सएसक्राले ब्डेटे जी इसको यहां पर सब्सक्राइल दीए चीए इस तरह से अप्र वाली पाट्टी यह नीची यह में से देखे हैं अपने नीचे की ऑपह लिग ब्रद्व सहीAST लिगे 2.5 inch पे वी लगूप अपे लेगे निसान लगाया है तो इसको इस तरह से इंच कर लेंगे पट्टी को तो दीखी सेम मेंने 2.5 inch राइट साइड में लगाया आप लेप्ट साइड में लगा लिए था मार की तो तो यह उसी तरह से आप देखेंगे तो इस तरह से यह पांच म लगी है वो नीचे है और सेम इसी तरह से ऊपर आ रहा है तो आप देख सकते हैं दोनों तरफ हमारी एक दम बरावर से आ रहे हैं तो जैसे मैंने यह 11 इंच की पट्टी लेती तो अभी आपको दाते हूं तयार में यह कितनी इंच आ रही है अगर आप इसको थोड़ा कम ब्र और 8 इंच आपकी पट्टी इस तरह से तयार हुजाएंगी अगर आप इसको और ज़्यादा बहतर लुक देना चाहते हैं तो लेस भी लगा सकते हैं लेकि मैं इसमें कुछ भी नहीं लगा रही हूं तो इस आसन तरीके सी आप इस अंदुरसीन एकड़ जान बना सकते हैं ब्लाउज के लिए दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया हुगा वीडियो को सेर करें लाइक करें चैनल सबस्क्राइब करें थेंक यू